आपने कई बार फिल्मों में देखा होगा और लोगों से सुना भी होगा कि जब कोर्ट में जज किसी अपराधी को फांसी की सज़ा सुनाते हैं तो उसके बाद तुरंत ही उस पेन की nib को तोड़ देते हैं जिससे उन्होंने फांसी की सज़ा का आदेश दिया होता है। लेकिन सवाल है कि ऐसा क्यों किया जाता है, इसका क्या मतलब होता है? क्या पेन की nib नहीं तोड़े बिना किसी अपराधी को फांसी की सज़ा का आदेश नहीं दिया जा सकता? इन सवालों के जवाब आपको हमारे इस वीडियो में मिलेगी, इसलिए अंत तक जरूर देखें। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पर रोज़ नए और अमेजिंग फैक्ट्स मिलते रहेंगे। सबसे पहले हम आपको बता दें कि यह प्रचलन भारत में ही है। भारतीय कानून के अनुसार जब किसी मुजरिम को फांसी या मौत की सज़ा सुनाई जाती है तो उसके बाद ही जज द्वारा पेन की nib तोड़ दी जाती है। इससे पहले आपको बता दूं कि भारत की खोज किसने और कब और कैसे की। वास्को डी गामा ने कुल 3 बार भारत की यात्रा की थी। इसने अपनी भारत की यात्रा 8 जुलाई 1497 ईस्वी को अपने साथ 4 नाविकों के दल के साथ ग्रेबियल और राफेल जहाज से की थी। साउथ अफ्रीका के कैप ऑफ गुड होप के जरिए आगे बढ़ता चला गया और रास्ते में कई पड़ाव भी हुए। इन्होंने अफ्रीका महाद्वीप के मोजाम्बिक मोम्बासा द्वीप पर भी ठहरे और वहां से हिंद महासागर होते हुए भारत में वर्तमान केरल के कालीकट बंदरगाह पर 20 मई 1498 ईस्वी को पहुंचा था, जहां पर उस समय कालीकट के तत्कालीन हिंदू राजा जमोरिन ने इसका स्वागत किया था। और तकरीबन भारत में वास्को डी गामा अगले 3 महीने तक रहा और व्यापारियों से व्यापार करने के लिए मुलाकात करता रहा और भारत को जानने की कोशिश किया। वास्को डी गामा व्यापार के सिलसिले में 2 बार 1502 ईस्वी में और यह तीसरी बार पुर्तगाल भारतीय राज्य का गवर्नर बनकर आया था और अंततः इसकी मौत 1524 ईस्वी में भारत के कोचीन शहर में हो गई थी। भारतीय कानून में सबसे बड़ी सज़ा फांसी की सज़ा है। रेयर ऑफ रेयरेस्ट केस के मामले में ही मुजरिम को फांसी की सज़ा सुनाए जाने का प्रावधान है। जिस व्यक्ति का अपराध जघन्यतम अपराध की श्रेणी में आता है तो उसे मौत की सज़ा सुनाई जा सकती है।
ऐसे किसी मामले में सज़ा सुनाने के बाद जज अपने पेन की nib को तोड़ देते हैं, इस आशा में कि दोबारा ऐसा अपराध ना हो। एक कारण यह भी माना जाता है कि इस सज़ा के बाद किसी व्यक्ति का जीवन समाप्त हो जाता है, इसीलिए यह सज़ा सुनाने के बाद पेन की nib तोड़ दी जाती है ताकि पेन का भी जीवन समाप्त हो जाए और इसके बाद पेन द्वारा कुछ भी और लिखा ना जा सके। भारत में फांसी की सज़ा किसी भी बड़े अपराधी के लिए अंतिम सज़ा होती है। अगर एक बार सुप्रीम कोर्ट के जज के द्वारा फांसी की सज़ा सुनाई जा चुकी है तो इसके बाद इसे बदला नहीं जा सकता है। हालांकि एक गुंजाइश यहाँ भी बाकी रह जाती है। मौत की सज़ा के मामले में आखिर में सज़ा की माफ़ी याचिका पर विचार करना केवल देश के राष्ट्रपति के हाथ में ही होता है। वह अपने विवेक के आधार पर अपराधी को माफ़ भी कर सकते हैं। इस वजह से जब पेन से मौत लिखी जाती है तब उसकी nib तोड़ दी जाती है। यह भी माना जाता है कि अगर फैसले के बाद पेन की nib तोड़ी जा चुकी है तो इसके बाद खुद उस जज को भी यह अधिकार नहीं होता कि वह दोबारा फैसले को बदलने के बारे में सोच सके। पेन की nib टूट जाने के बाद इस फैसले पर दोबारा विचार भी नहीं किया जा सकता है। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर करना, जिससे आपके पास हमारी नोटिफिकेशन आती रहेंगी। और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।